हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निरंजन और आप सभी का एक बार फिर से अपने इस YouTube channel online study zone में स्वागत करता हूं। और आज के इस वीडियो में हम लोग general Awareness की पार्ट 16 के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसमें हम लोग कुल 10 क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करते हैं, क्योंकि अगर ज़्यादा क्वेश्चन मैं करूँगा तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी, जिसको देखना आप बिल्कुल पसंद नहीं करेंगे। तो बस इसमें मैं 10 क्वेश्चन करता हूँ, लेकिन उनके एक्सप्लेनेशन के साथ कम से कम आपका 25 क्वेश्चन प्लस हो जाता है। तो आप इस वीडियो को पूरे ध्यान से पूरे एंड तक देखिए और उसके सभी एक्सप्लेनेशन को बड़े ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन आपके सामने इस प्रकार देख सकते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है कि राज्यसभा का अध्यक्ष होने के लिए न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए। तो देखिए राज्यसभा का अध्यक्ष होने के लिए न्यूनतम आयु जो होती है वो आपका होती है 30 वर्ष, ठीक है। ऑप्शन इसका सी राइट होगा, यानी कि राज्यसभा का अध्यक्ष के लिए 30 वर्ष होनी चाहिए। अब बात आती है राज्यसभा तो 30 वर्ष हो गई, तो अगर लोकसभा में अगर पूछ लिया जाए कि लोकसभा का अध्यक्ष कितने साल के अध्यक्ष के लिए न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए, तो वो होता है 25 वर्ष, यानी कि लोकसभा के लिए 25 वर्ष होना चाहिए। अब देखिए बात करते हैं राज्यसभा के बारे में। देखिए राज्यसभा का जो गठन का जो अनुच्छेद है वो हम संविधान में 80 अनुच्छेद में गठन के संबंधित अनुच्छेद दिया गया है, यानी कि राज्यसभा का गठन का जो अनुच्छेद है वो 80 है, ठीक है। और अधिकतम संख्या की बात करें कि इसमें सदस्यों की संख्या कितनी होगी, तो 250 निर्धारित की गई है, लेकिन वर्तमान में इसको 245 रखा जाता है। और इससे एक और प्रश्न बनता है कि राष्ट्रपति द्वारा इसमें कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। तो देखिए राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा कुल 12 सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि लोकसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है, तो उसमें सिर्फ 2, यानी कि दोनों में कुल मिलाकर 14 सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है, सांसद बनाता है, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये पहला क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और देखिए जाते जाते एक और प्रश्न मुझे याद आती है कि सदस्यों का कार्यकाल, यानी कि जो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है, तो देखिए छः वर्ष का होता है। तो राज्यसभा से इससे ज़्यादा प्रश्न कुछ भी नहीं पूछा जाता है, जितना भी पूछा जाता है मैंने सब के सब क्लियर करा दिया। तो आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो सेकंड क्वेश्चन है हमारा इस टाइप का है कि गुग्गा नवमी का त्यौहार मनाते समय किस पशु की पूजा की जाती है। देखिए ध्यान रखिएगा गुग्गा नवमी, ठीक है। गुग्गा नवमी का त्यौहार मनाते समय हम लोग सांप की पूजा करते हैं, यानी कि सांप की पूजा की जाती है, ठीक है। अब बात करते हैं कि यह पर जो त्यौहार है वो कहाँ पर मनाया जाता है, तो ये मोस्टली आपका हरियाणा के आसपास का धार्मिक त्यौहार है। और इसके अतिरिक्त भी और भी हिस्सा है, जैसे राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, पंजाब और यहाँ पर भी मनाया जाता है। और इसका जो मनाने का जो मंथ है वो होता है कि अगस्त और सितंबर में ये मनाया जाता है। तो इसको आप ध्यान रखिएगा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा जो इस प्रकार है कि प्रत्येक वर्ष 4 फरवरी को, ध्यान रखें कि 4 फरवरी को विश्व के चारों ओर किस रूप में देखा जाता है। कुल मिलाकर कहें तो पूछा जा रहा है कि 4 फरवरी को विश्व में कौन सा दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन को थोड़ा इधर उधर घुमा के पूछा जा सकता है, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो देखिए कहने का मतलब है कि 4 फरवरी को भी पूरे विश्व में विश्व कैंसर दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए बात कर लेते हैं बाकी जो ऑप्शन में दिया गया है इनके बारे में भी जान लेते हैं। देखिए विश्व पर्यटन दिवस जो होता है वो आपका 27 सितंबर को मनाया जाता है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस आपका होता है। अब देखिए बात करें कि विश्व विज्ञान दिवस, तो विश्व विज्ञान दिवस आपका जो होता है 10 नवंबर को हम लोग मनाते हैं विश्व विज्ञान दिवस। अब यहाँ एक और क्वेश्चन बनती है कि विश्व विज्ञान दिवस तो 10 नवंबर हो गई, अगर राष्ट्रीय विज्ञान दिवस पूछ लिया जाए तो क्या होगा? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस आपका होता है 28 फरवरी, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आई होप कि आपको सारे क्वेश्चन यहाँ से भी क्लियर हो गई। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो जो सेकंड नंबर यानी कि अगला जो प्रश्न हमारा ये है कि राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी, ठीक है, राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी किस शहर में स्थित है? तो ये देखिए आपका राइट आंसर इसका होगा भोपाल, यानी कि इसका राइट आंसर होगा सी, भोपाल में स्थित है राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी, जो कि मध्य प्रदेश की राजधानी है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये है कि माइक्रोबायोलॉजी यानी कि सूक्ष्म विज्ञान, सूक्ष्म जीव विज्ञान के पिता, ठीक है, माइक्रोबायोलॉजी में सूक्ष्म जीव विज्ञान के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि ल्यूमेन हॉक को जाना जाता है, आपको ध्यान रखना, ठीक है। और बैक्टीरिया की खोज भी ल्यूमेन हॉक ने ही किया था, तो आप इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए बात कर लेते हैं लुइस पास्चर। तो लुइस पास्चर जो थे वो आपका रेबीज के टीके का खोज इन्होंने किया था, लुइस पास्चर ने। अब यहाँ बात आई रॉबर्ट कोच, तो रॉबर्ट कोच जो थे इन्होंने टीबी की बैक्टीरिया की खोज की थी, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ से आपको सारी क्वेश्चंस क्लियर हो गई। और दोस्तों कहना चाहूँगा कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे आपको रेड कलर का बटन होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, और बगल में नोटिफिकेशन बेल को तो ज़रूर से ज़रूर ध्यान से ऑन रखिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। और देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इस टाइप का कि ब्लैक ब्लैक लेग रोग, ठीक है, ब्लैक लेग रोग किस उद्योग में कार्य करने वाले लोगों को होता है? तो देखिए ध्यान रखना है कि ब्लैक लेग जो रोग होता है वो कोयला खदान में जो लोग काम करते हैं, जो मजदूर काम करते हैं, उनको अधिक मात्रा में होने का चांस रहता है, तो आप इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। और देखिए जो नेक्स्ट प्रश्न हमारा बनता है वो है कि भूस्थिर रक्षा, जो भूस्थिर रक्षा कितनी ऊंचाई पर स्थित किए जाते हैं, यानी कि जो भूस्थिर जो सॉरी रक्षा नहीं कक्षा, भूस्थिर कक्षा जो कितनी ऊंचाई पर स्थिर लगाए जाते हैं, तो जो उपग्रह होते हैं वो आपका छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर लगाए जाते हैं, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर ये लगते हैं। ओरिजिनली अगर बात करें तो ये अगर इसका एक्चुअली हम लोग बात करें तो ये पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर के ऊंचाई पर लगता है, ठीक है, पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर की ऊंचाई पर लगता है। लेकिन अगर आपका एग्जाम में हमेशा अप्रॉक्सली पूछा जाता है तो आपका छत्तीस हज़ार किलोमीटर हम लोग की टिक करके आते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। और देखिए जो नेक्स्ट प्रश्न बनता है हमारा ये है कि आधुनिक भारत के संस्थापक के रूप में किसे जाना जाता है, ठीक है, आधुनिक भारत के संस्थापक के रूप में किसे जाना जाता है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि राजा राम मोहन राय को, ठीक है। अब बात करते हैं कि राजा राम मोहन राय के बारे में। तो देखिए राजा राम मोहन राय जो थे इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना भी की थी और ब्रह्म समाज की स्थापना इन्होंने कब की थी? तो अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में इन्होंने की थी। तो आप इसको ध्यान रखिएगा। और देखिए यहाँ जो केशव चंद्र सेन थे तो ब्रह्म समाज की जो स्थापना इन्होंने की थी, जो जब इनकी मृत्यु हो गई अठारह सौ अट्ठाईस में, जब इन्होंने सॉरी कि राजा राम मोहन राय ने जब इसकी स्थापना की थी, अब जब इनकी मृत्यु हो गई तो केशव चंद्र सेन ने इसकी कमान संभाली थी। यानी कि 1833 में इनकी जो मृत्यु हो जाने के बाद केशव चंद्र सेन ने कुछ दिनों के बाद केशव चंद्र सेन ने इस ब्रह्म समाज को पुनः नींव डाली थी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बनता है कि दिल्ली के अंतिम सुल्तान के रूप में किसे जाना जाता है। ध्यान रखिए कि दिल्ली के अंतिम सुल्तान के रूप में जान पूछा जा रहा है। तो देखिए दिल्ली पर अंतिम जो शासक किए थे वो लोदी वंश थे। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि इब्राहिम लोदी। और बहलोल लोदी जो था वो आपका लोदी वंश का संस्थापक था और इब्राहिम लोदी जो था इसका शासनकाल था चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस। और बात आती है कि यहाँ पर इब्राहिम लोदी के बाद शासन कोई क्यों नहीं बना, क्योंकि बाबर के द्वारा जो 20 अप्रैल 1526 ईस्वी में पानीपत की प्रथम जो युद्ध हुई थी बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, और इब्राहिम लोदी की इसी में मृत्यु हो जाने के बाद बाबर ने फिर इसमें मुगल वंश की नींव डाली। तो यहाँ से आपको दिल्ली सल्तनत जो होती है ख़त्म हो जाती है। तो 1526 के बाद से फिर आपका दिल्ली सल्तनत खत्म हो जाता है। ठीक है, तो आई होप कि आपको सारे क्वेश्चन यहाँ से क्लियर हो गए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, और जो कि आज का लास्ट प्रश्न भी है, पेरू की राजधानी क्या है। ठीक है, पेरू जो देश है इसकी राजधानी क्या है? तो देखिए इसका राजधानी जो होता है इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि लीमा। पेरू की राजधानी होती है लीमा। ठीक है, अब देखिए बात कर लेते हैं कि ऑप्शन में जो जो दिया है उन कहाँ की राजधानी है। तो देखिए ब्राजीलिया, जो आपको भी पता होगा कि ब्राज़ील की राजधानी होती है ब्राजीलिया। ठीक है, अब देखिए मोंटेवीडियो कहाँ की राजधानी है? तो ये उरुग्वे देश की राजधानी है। ये आपको भी पता होगा दक्षिण अफ्रीका सॉरी दक्षिण अमेरिका के एक देश है उरुग्वे, वहाँ की राजधानी है मोंटेवीडियो। अब देखिए आंसियन जो है ये कहाँ की राजधानी है? तो उरुग्वे के जो नज़दीक में ही है सटा हुआ परग्वे, तो परग्वे की ये राजधानी है अंसियान। ठीक है, तो दोस्तों आई होप कि आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो क्वेश्चंस में तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम कोशिश करेंगे कि अगले वीडियो में सुधार कर सकें। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा कि आपको आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी हो। तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, आपके व्हाट्सएप ग्रुप जितने भी फेसबुक ग्रुप हैं, जितने भी मतलब आप ग्रुप में जुड़े हों, स्टडी ग्रुप हो, आप उन्हें सारी जगह पर इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन्हें भी कुछ नया सीखने को मौका मिले और वो भी हमारे चैनल के साथ जुड़े। तो मिलते हैं इस प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.